आपने कहीं ना कहीं सुना होगा कि इतने करोड़ की FII द्वारा सेलिंग हो रही है, इतने करोड़ की FII द्वारा बाइंग हो रही है, या फिर DII द्वारा सेलिंग हो रही है, बाइंग हो रही है। तो ये कौन है और हमें इनका डेटा क्यों देखना है, इनका डेटा देखने से हमें ट्रेडिंग में क्या फ़ायदा होने वाला है, तो आज की इस वीडियो में इन्हीं सब सवालों का जवाब आपको मिलने वाला है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर्यन पाल, Boom Trade में आपका स्वागत है। FII foreign institutional investor, मतलब जो इंडिया के बाहर के हैं, जो हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, उनको बोलते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, मतलब FII short form में, ठीक है। अब ये कौन है? ये इंटरनेशनल म्यूचुअल फंड हो सकते हैं, कॉमर्शियल बैंक, हेज फंड्स और कोई इंडिविजुअल इन्वेस्टर, इनको हम बोलते हैं FII। Same इसी तरह DII मतलब कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, जो इंडिया के हैं, मतलब Indian mutual funds, banks, pension systems या फिर कोई इंश्योरेंस कंपनीज, ये सारे जो होते हैं इनको बोलते हैं DII, मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। अब सवाल ये आता है कि हमें इनका डेटा क्यों देखना है, हमें क्या फ़ायदा होगा ट्रेडिंग में। तो देखिए, तो ये ये दोनों क्या है, बड़े प्लेयर हैं, FII and DII, मतलब ये दोनों बड़े प्लेयर हैं, ठीक है। तो ये इनके अंदर एक एबिलिटी होती है कि ये मार्केट के ट्रेंड को चेंज कर सकते हैं, किसी भी स्टॉक के ट्रेंड को चेंज करने की एबिलिटी होती है। तो जब हम देखेंगे कि अगर फॉरेन इन्वेस्टर द्वारा या फिर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर द्वारा अगर बाइंग हो रही है, तो बाइंग प्रेशर आ रहा है, तो हमें एक सही पॉइंट पे हम डिसीजन लेके एंट्री ले सकते हैं इनका डेटा देख के कि मतलब ये लोग बाइंग कर रहे हैं, मतलब कि जो प्राइस है अब मूवमेंट जो ट्रेंड होगा वो ऊपर के साइड में जाने वाला है। अगर इनके द्वारा सेलिंग हो रही है मतलब कि अब जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड होने वाला है। तो हम इनका डेटा देख के सही डिसीजन ले सकते हैं कि हमें किस पॉइंट पे एंट्री लेना है। अब जो अगला सवाल है कि इनका डेटा हम कहाँ देखेंगे, तो इनका डेटा हम देखने के लिए गूगल पे ले चलते हैं आपको। इनका डेटा देखने के लिए आपको गूगल पे आना है और टाइप कर देना है FII DII data. जैसे आप टाइप करेंगे आपको नीचे सबसे पहली वेबसाइट ओपन होगी NSE India की, ओके। इसके नीचे आता है मनी कंट्रोल की वेबसाइट आती है, आप मनी कंट्रोल पे भी क्लिक करके FII DII की एक्टिविटी देख सकते हैं। और नीचे एक और वेबसाइट है, वो है स्टॉक एज का, ठीक है। तो आप किसी भी वेबसाइट पे जाके आप वहाँ पे इनकी एक्टिविटी को देख सकते हैं। चलिए हम स्टॉक एज पे क्लिक करते हैं यहाँ पे। अब हमने यहाँ पे क्लिक किया तो कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे ओपन होके आया। तो यहाँ पे देख रहे हैं FII DII activity, ये डे वाइज है, ठीक है।
यहाँ पे आपकी डेट रहेगी, आप किस डेट का यहाँ पे डेटा आपको देखना है, ठीक है। तो ये 1 फरवरी 2022 का डेटा लगा हुआ है। अब, अब बारी बारी से आप देखिए नीचे एक साइड में FII C M मतलब कि कैश मार्केट में फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर द्वारा क्या एक्टिविटी हुई है, मतलब यहाँ पे 21 करोड़ की, यहाँ पे देखिए जो आर एस लिखा है करोड़ में है, तो इतने की सेलिंग हुई है कैश मार्केट में। और DII द्वारा जो कैश मार्केट में क्या हुई है, इतने करोड़ की बाइंग हुई है, मतलब खरीदारी हुई है, आप यहाँ पे देख रहे हैं। और भी इंडेक्स फ्यूचर में क्या हुआ है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर द्वारा इतने करोड़ की सेलिंग हुई है। और इंडेक्स ऑप्शन में क्या हुआ, क्या हो रहा है एक्टिविटी, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर द्वारा इतने करोड़ की बाइंग हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आप देख रहे हैं कैश मार्केट में और फ्यूचर मार्केट, ऑप्शन मार्केट, ये future market, stock option market, इसमें ये, ये मार्केट है और ये कितने करोड़ की यहाँ पे बाइंग हो रही है या सेलिंग हो रही है, यहाँ पे आपको डेटा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इनके डेटा को मतलब, मतलब कि देखकर समझकर हम एक सही डिसीजन ले सकते हैं कि आ, क्या मार्केट में सेलिंग, सेलिंग प्रेशर चल रहा है या फिर बाइंग प्रेशर चल रहा है। इस तरह से आप FII DII का डेटा यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आई होप आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।